जारकन के चर्चे तारा शाहदे और प्रतारणा मामले में CBI की विसेस अधालत में आज फैसला सुनाए जाएगा CBI की विसेस अधालत ने 23 सितंबर को दोनों पक्च की धलीले सुनने के बाद 30 सितंबर यानि आज फैसले की तारीक निर्धारित की मामले में जारकन हाई कोट के पूर रजिस्ट्रार मुस्ताक एहमद ट्रायल फेस कर रहे हैं तीनों को फैसले के समय अधालत में व्यक्तिकत रूप से मौजूद रहने का नरदेश दिया गया है जारकन हाई कोट के आदेश पर CBI ने 2015 में इस केस को टेक ओवर किया था इस मामले के सुनवाई लगभग आठ साल तक चली है जिसमें तीनों आरोपियों के खिलाफ तीन जुलाई 2018 को आरोप गठित के आ गया था CBI के ओर से 26 गवाहों को पेस के आ गया है नेशनल सूटर तारा शाहदेव प्रताड़ना मामले में CBI की विशेश अदालत में आज फैसला सुनाये जाएगा CBI की विशेश अदालत ने 23 सितंबर को दोनों पक्चों की दलीलों को सुनने के बाद आज की तारीख पर फैसला शुनाने की तिति निर्धारित की थी मामले में रजीत सिंग कोहली और फरकीबुल हशन उसकी मा कोशल राने और जारखन हाई कोट के पूर रजिस्टरार मुस्ताक एहमद ट्रायल फेस कर रहे हैं इस केस की समविदन सीलता को आप इससे समझ सकते हैं कि ये केस आठ सालों तक चली है आठ सालों तक लंबा ये केस चला है जारखन हाई कोट के हस्तचेप के बाद CBI ने इस केस को टेक ओवर किया था और उसके बाद आज इस केस में एक बड़ा दिन है आज फैसला आने वाला है तो कह सकते हैं नेशनल सूटर तारा शाहदेव मामले में आज के लिए आज का दिन बहत अहम है आज फैसला सुनाया जाना है आज की तारीक निर्धारित की गई थी और इसमें जो भी लोग ट्रायल फेस कर रहे हैं उन सभी को अदालत में व्यक्तिकत रूप से मौजूद रहने का भी निर्देश मिला है जारखन हाई कोट के आदेश पर आपको बता दें कि CBI ने 2015 में ही इस केस को टेक ओवर किया था और अब 2023 में फैसले की घड़ी है यानि कि आप समझें कि 8 सालों के लंबे इतजार के बाद इस केस पर आज फैसला आने वाला है आठ सालों तक लंबा ये केस चला है और आज फिलाल इसकी गुत्ती सुलचने का इंतजार है हाई कोट के आदेश पर इस केश को टेक ओवर किया गया था आपको बता दें CBI की ओर से और CBI ने अब इस मामले में आज फैसला शुराने की जो तारीक है वो नरधारित की है मतलब हम करेंगे आपको गाई बनेंगे आपके मेंचोर पांटेशन क्लासे फ्रॉप्ट वार्ट फुचर विजित कम्लेट शुलूशने सचू